रोहित शर्मा की कप्तानी में कहां कमी रह गई थी। रोहित ने बार बार मोहम्मद शमी जैसे रिप्लेसमेंट तेज गेंदबाज को चुना बजाय कि हर्षल पटेल के। ये भी हैरान करने वाला फैसला था रोहित शर्मा का। और हकीकत यह है कि जब जसप्रीत बुमराह की चोट की वजह से शमी वापस टीम में लाया गया, जबकि इसके पहले उन्हें T20 से सालों तक दूर रखा गया था। इंग्लैंड से सेमीफाइनल में हारने के बाद रोहित ने यह कहा कि गेंदबाजी में टीम को निराशा किया है, लेकिन सिलेक्ट्स और बीसीसीआई कप्तानी पर कड़ी नजर डाले तो अच्छा होगा। कप्तान के रूप में विराट कोहली आक्रामक रहते थे, मैदान पर उनका जुनून और संपन्न देखने को बना रहता था और उनकी वजह से ही दूसरे खिलाड़ी भी अपनी क्षमता से अधिक अच्छा प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित होते थे। वही आपको बता दें, तुलनात्मक तरीके से रूप से रोहित स्थिर और उबाऊ साबित हुए हैं। बता दें, ये साफ दिख रहा था कि ओपनिंग जोड़ी अपना काम अच्छे से नहीं कर रही और एडिलेड की सीमित बाउंड्री ने उन्हें अच्छा मौका दिया था, लेकिन रोहित ने सोचा कि वे और केएल राहुल, बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान के प्रदर्शन पहले सेमीफाइनल में पाक ओपनिंग जोड़ी अच्छा खेल दिखाया था। दो बता दें कि दोहरा सकते हैं, वो गलत साबित हुए। राहुल और वे दोनों फ्लॉप हो गए। भारत का टॉप ऑर्डर फेल हो चुका था। इसके वजह से भारत के शीर्ष क्रम से पहले ही 6 ओवरों में एक विकेट पर महज 38 रन बनाए। इंग्लैंड ने बिना किसी नुकसान के 63 रन बनाए थे। वास्तव में भारत पहले 15 ओवर तक खेल में नहीं रह पाया। बल्लेबाजों पर इतना दबाव था कि वे आदिल रशीद से 4-0, 20-1 और लियान लिविंगस्टोन से आक्रामक भी नहीं कर सके। बल्लेबाज हार से डरे हुए थे और ठीक वैसे ही उन पर दबाव था और वैसे ही जैसे दक्षिण अफ्रीका टीम नीदरलैंड के खिलाफ नजर आ रही थी। ये मैच का सबसे भयावह पहलू था। हालांकि ये राहत जो थी बात की थी हार्दिक पांड्या 33 गेंदों में 63 रन बनाकर और विराट कोहली ने 40 गेंद पर 50 रन और अंतिम ओवरों में बेहतर बल्लेबाजी की, वरना भारत तो पहले हार चुका था और अंतिम 5 ओवरों में 68 रन मिले और केवल इसी समय भारत मैच में नजर आया। इसके अलावा गेंदबाजी, बल्लेबाजी, फील्डिंग और कप्तानी सब कुछ जो है वो सुस्त रही भारत की। और आपको बता दें, रोहित को अब जाग जाना चाहिए क्योंकि 20 ओवरों में से 8 ओवर ऐसे ही थे जब भारतीय बल्लेबाजों ने प्रति ओवर 6 रन या उससे कम रन बनाए। लेग स्पिनर रशीद और स्पिनर लिविंगस्टन द्वारा फेंके गए 7 ओवर में सिर्फ 41 रन बने और ये एक तरह से हार स्वीकार लेने जैसा ही था।
कि क्या बाउंड्री की विषम दूरियों की वजह से भारत को हार मिली। कभी कभी ऐसा लगता है कि क्योंकि भारतीय टीम यहां बल्लेबाजी या गेंदबाजी में कई बार ठीक प्रदर्शन नहीं कर पा रही, और ऐसा ये भी लगा था कि उन्हें इस बात का कोई अंदाजा ही नहीं था कि अपेक्षाकृत छोटी स्कोर बाउंड्री से कैसे निपटाया जा सके, जबकि इंग्लैंड के बल्लेबाजों ने दिखाया है कि गेंद को स्क्वायर फेंस में कैसे चिप और लिफ्ट किया जाए। लिहाजा पाकिस्तान और बांग्लादेश के खिलाफ दो बार हार से बचने वाली टीम इंडिया तीसरी बार फ्लॉप साबित हुई। इस बार अगर रोहित को पहले ये बात समझ में आ जाती तो शायद टीम इंडिया आज फाइनल में पहुंच जाती।